मेरे प्यारे बच्चों, आज की वर्ग आठ की हिंदी की कक्षा में आप सबों का हार्दिक नमन एवं हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज की हिंदी की कक्षा में आप सबों को हिंदी व्याकरण पाठ तीन में पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसका नाम है संधि। इसकी कक्षा से पूर्व की कक्षा में भी आप सबों ने संधि के बारे में अवश्य पढ़ा होगा। संधि का वास्तविक अर्थ है दो वर्णों का या दो शब्दों का योग, जोड़। समजोड़ धी के मिलने से संधि बना है। इसकी परिभाषा है, इसका डिफिनीशन है कि दो या दो से अधिक वर्णों के मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है, यानी जो बदलाव आता है, उसे संधि कहते हैं। बिना बदलाव का संधि कहना सार्थक नहीं होगा, उचित नहीं होगा। इसमें दो वर्ण, दो अक्षर आपस में मिलते हैं और उनके मिलने से किसी न किसी प्रकार का परिवर्तन अवश्य आता है। जैसे गई जोड़ अक बराबर गायक, नर जोड़ीस बराबर नरेश आदि। अब संधि के भेद की चर्चा करते हैं। संधि के भेद से आप सबों को परिचय करा रहे हैं। स्वर संधि संधि के सबसे पहले तीन भेद होते हैं, जो पहला है स्वर संधि, दूसरा है व्यंजन संधि और तीसरा है विसर्ग संधि। तो आज मैं सिर्फ स्वर संधि की चर्चा करूंगा। सबसे पहले स्वर संधि की डिफिनेशन मैं बताता हूं कि दो या दो से अधिक स्वर वर्णों के मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। यानी स्वर संधि का दूसरा नाम अच संधि भी है। स्वर संधि को मैंने लिख दिया है कि स्वर संधि को अच संधि भी कहा जाता है। इसमें स्वर संधि के जितने भी भेद हैं, इसमें दोनों तरफ के वर्ण स्वर ही होंगे, यानी अ से औ तक के स्वर वर्ण ही मिलेंगे। जैसे महाजोड़िंद्र बराबर महेंद्र, गई जोड़क बराबर गायक इत्यादि। अब आइए स्वर संधि के भेद की चर्चा मैं कर रहा हूँ। तो स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। पहला है दीर्घ संधि। तो यदि अ आ हर्षई दीर्घई हर्षौ दीर्घौ के ठीक बाद, ठीक बाद का मतलब प्लस के दाहिने अगर कोई समान स्वर वर्ण आता है तो दोनों मिलकर दीर्घ यानी आ दीर्घई दीर्घौ में बदल जाते हैं। जैसे हिमजोड़ालय बराबर हिमालय, इसके बाद महाजोड़ाशय बराबर महाशय। कहने का मतलब है कि इसमें दोनों तरफ के वर्ण जो होते हैं वो मिल करके दीर्घ का निर्माण करते हैं। यानी कहने का मतलब कि ओ आ किसी भी लेफ्ट राइट से प्रतिक्रिया करेगा तो हमेशा आ बनाएगा, हर्षई दीर्घई किसी भी तरह से प्रतिक्रिया करेगा आपस में तो दीर्घई ही बनाएगा। ये दीर्घ संधि का उदाहरण है। अब आते हैं गुण संधि की ओर। तो गुण संधि का नियम है कि यदि अ आ के ठीक बाद हर्षई दीर्घई आता है तो ए, सिंबल के साथ मैंने लिख दिया है। तो यदि अ आ के ठीक बाद हर्षई दीर्घई आता है तो ए, हर्षौ दीर्घौ आता है तो ओ तथा री आता है तो अर, अर है, अर का कोई सिंबल नहीं होता है, बन जाते हैं। जैसे नर जोड़ इंद्र नरेंद्र, इसके बाद है महाजोड़ीस महेश। अब आते हैं तीसरा वृद्धि संधि की ओर। तो इसका नियम है कि यदि अ आ के ठीक बाद ए ऐ आता है तो ऐ तथा ओ औ आता है तो औ बन जाते हैं, यानी इसमें ऐ और औ अंत में रिजल्ट के रूप में आता है। जैसे एक जोड़ एक एकाएक। दूसरा उदाहरण है तथा जोड़े व तथैव। इसके बाद महाजोड़ औषधि महौषधि। माने कहने का मतलब ये है कि वृद्धि संधि में ऐ और औ बनता है। इसके पहले गुण संधि में ए ओ अर बनता है। दीर्घ संधि में आ दीर्घई तथा दीर्घऊ बनते हैं। अब आते हैं स्वर संधि के चौथे भेद पर, जो यन संधि का परिसूचक है। यन संधि का नियम है कि यदि हर्षई दीर्घई हर्षौ दीर्घौ तथा री के ठीक बाद कोई असमान, असमान का मतलब लेफ्ट साइड से परे हट करके अगर कोई स्वर वर्ण आता है तो हर्षई दीर्घई से य, हर्षौ दीर्घौ से व तथा री से र बन जाते हैं। जैसे इति जोड़ादि इत्यादि, सुजोड़क्ष स्वच्छ, इसके बाद पितृ जोड़ंश पितरंश इत्यादि। ये यन संधि का नियम है और उदाहरण है। अब ला, लास्ट इसका भेद है अयादि संधि। तो इसका नियम है कि यदि ए, ऐ, ओ तथा औ के ठीक बाद कोई असमान स्वर वर्ण आता है तो ए से अय, ऐ से आय, ओ से अव तथा औ से आव बन जाते हैं। जैसे उदाहरण गई जोड़क बराबर गायक, ने जोड़न बराबर नयन, इसके बाद है पौ जोड़ अन बराबर पावन और भो जोड़ अन बराबर भवन। मेरे प्यारे बच्चों, इतना विस्तार से तो क्लास जैसा यहाँ नहीं बताया जा सकता है ऑनलाइन क्लास में, लेकिन मैं जितना बन सका विस्तार से समझा दिया। इसके स्वर संधि की आज मैं चर्चा कर रहा हूँ। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। पहला दीर्घ संधि है, जिसमें अंत में रिजल्ट के रूप में आ, दीर्घई तथा दीर्घऊ बनते हैं। दूसरा गुण संधि है, जिसमें रिजल्ट के रूप में ए, ओ, अर बनते हैं। तीसरा वृद्धि संधि है, जिसमें रिजल्ट के रूप में ए तथा ओ बनते हैं। इसके बाद चौथा यन संधि है, जिसमें रिजल्ट के रूप में य व र बनते हैं। और पांचवा लास्ट अयादि संधि है, जिसमें अय, आय, अव और आव रिजल्ट के रूप में बनते हैं। संधि का मतलब योग होता है और संधि में जब तक विकार उत्पन्न नहीं होता है तब तक हम संधि नहीं कह सकते हैं। संस्कृत में संयोग भी पढ़ना होता है कि संधि अगर जो नहीं होता है, यानी दो वर्णों के मिलने से जब किसी तरह का विकार उत्पन्न नहीं हो, बदलाव नहीं आए, किसी तरह का चेंजिंग नहीं आए, तब उसे संयोग की उपमा दी जाती है, संयोग की संज्ञा दी जाती है। लेकिन हिंदी में संयोग नहीं पढ़ना होता है, हिंदी में केवल संधि पढ़ना होता है, जिसमें दो वर्ण आपस में मिलते हैं, प्लस के ठीक पहले वाला वर्ण और प्लस के ठीक बाद वाला वर्ण आपस में मिलता है। दोनों के मिलने से किसी न किसी तरह का रिएक्शन होता है, प्रतिक्रिया होती है और वही प्रतिक्रिया के रूप में नया वर्ण बनाता है। तो इसी विकार का नाम है संधि। आज की कक्षा मैं यहीं समाप्त करता हूँ। आप सबों के उज्जवल भविष्य की कामना के साथ धन्यवाद।